जय बजरंगबली। प्रिय मित्रों, आज पुनः आप लोगों का हमारे भाग्य Jyotish chintan में स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे विवाह के मुहूर्त के बारे में। मित्रों, बहुत से मित्रों का और दोस्तों का मैसेज आ रहा है कि आप विवाह का मुहूर्त निकालना और विवाह शादी पंचांग से कैसे बनाते हैं उसके बारे में आप बताइए। मित्रों, आप लास्ट तक वीडियो को देखते रहें और आपको पूरा समझ में आ जाएगा। हमारे हिंदू पंचांग में कुल 27 नक्षत्र माने गए हैं, परंतु उनमें से केवल कुछ हैं जो विशेष हैं, जैसे कि मूल, अनुराधा, मृगशिरा, रेवती, हस्त, उत्तर फागुन, उत्तर आषाढ़ा, उत्तर भाद्रपद, स्वाति, मघा और रेवती आदि नक्षत्र को विवाह के लिए शुभ माने जाते हैं। और यह नक्षत्र आप याद कर लें ताकि आप विवाह यदि किसी का बनाते हैं तो ये आपको आवश्यकता पड़ेगी। आगे देखते हैं मित्रों, जैसे कि हमारे शास्त्र के अनुसार 12 महीने हैं और 12 महीने में ये जो 6 महीने ही विशेष हैं, जो कि जेठ, माघ, फागुन, बैसाख, मार्गशीर्ष और आषाढ़ माह में ही विवाह करना शुभ माना जाता है। इन महीनों में आप किसी का भी विवाह बना सकते हैं और ये नक्षत्र और महीने को विशेष ध्यान रखें। विवाह किसी का आप बना रहे हैं तो कौन से नक्षत्र में आप विवाह बना रहे हैं ये भी ध्यान रखें, कौन सा नक्षत्र है और कौन से महीने में आप बना रहे हैं, इन बातों को भी आपको ध्यान रखना है। क्योंकि मित्रों, विवाह बनाना बहुत ही सरल है। जब आप बनाना प्रारंभ करेंगे तो बहुत ही आपको आनंद आएगा बनाने में और बहुत ही कम समय में आप बनाना सीख जाएँगे। मित्रों, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, आप स्वयं बना सकते हैं। विवाह संस्कार के लिए कन्या के लिए गुरुबल देखा जाता है और वर के लिए सूर्यबल देखा जाता है। मुख्य रूप से विचार किया जाता है एवं दोनों के लिए चंद्रबल पर भी विचार किया जाता है। अगर आपके पास कोई पंचांग है तो उस पंचांग से आप मुहूर्त निकाल सकते हैं और बना सकते हैं। कन्या की राशि से बृहस्पति यदि नवम भाव, पंचम भाव, एकादश भाव, द्वादश भाव और सप्तम भाव में हो तो शुभ माना जाता है। और इसके अलावा बृहस्पति के दसम, तृतीय, षष्ठम और प्रथम भाव होने पर दान देना है और चतुर्थ, अष्टम, द्वादश भाव में अशुभ माना जाता है।
वर की राशि में सूर्य यदि तृतीय, षष्ठम, दसम, एकादश भाव में है तो शुभ माना जाता है। इसके अलावा सूर्य के प्रथम, द्वितीय, पंचम, सप्तम और नवम भाव में होने पर दान देना पड़ता है और चतुर्थ, अष्टम, द्वादश भाव में अशुभ माना जाता है। इनमें आपको ध्यान देना है कि कौन सा भाव कहाँ पर अशुभ माना जाता है, कहाँ पर शुभ माना जाता है। आगे देखिए, वर और कन्या दोनों की कुंडली में चंद्रमा देखा जाता है। पंचांग के अनुसार चंद्रमा वर और कन्या की राशि में तीसरे, छठे, सातवें, दसवें और ग्यारहवें भाव में हो तो शुभ माना जाता है। यह आप ध्यान दें कौन से भाव में चंद्रमा बैठा है, कहाँ पर है, कहाँ पर शुभ माना जाएगा, कहाँ पर अशुभ माना जाएगा, इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है। मित्रों, जैसे कि आप विवाह निकाल रहे हैं तो पहले आपको नक्षत्र का ध्यान रखना है, नक्षत्र के बाद आपको मास का ध्यान रखना है, मास के बाद आपको भाव का ध्यान रखना है, भाव के बाद आपको ध्यान रखना है कि कौन सा चंद्र का, चंद्रमा का भी ध्यान रखना है, कहाँ पर बैठा हुआ है, किस भाव का चंद्रमा शुभ है, किस भाव का अशुभ है, इस बात को भी ध्यान रखना है। आइए आगे देखिए, इसके अलावा चंद्रमा यदि पहले, दूसरे, पांचवें और नवम भाव में हो तो दान देना शुभ माना जाता है और चौथे, आठवें, बारहवें भाव में हो तो विवाह के लिए अशुभ माना जाता है। अब आगे चर्चा करते हैं मित्रों, विवाह के लिए कौन से लग्न शुभ रहेगी, कौन सी लग्न अशुभ रहेगी। तो विवाह के लिए तुला लग्न, मिथुन, कन्या, वृश्चिक और धनु शुभ मानी जाती है, जबकि अन्य जो सभी लग्न हैं लग्न हैं वह मध्य मानी जाती हैं, मध्यम मानी जाती हैं। आप इन यदि लग्नों में करते हैं तो बहुत अच्छा है और सभी में करेंगे तो मध्यम रहेगी। प्रिय मित्रों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को जरूर दबा दें।